Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, गणित की क्लास है, बढ़िया क्लास है, ऐसे प्रश्न हैं जो आपसे शायद पहले नहीं बन पाते होंगे, तो पूरा वीडियो देखिएगा, सब कुछ समझ में आएगा। और मैं आपको बता दूं, जो भी हमारे नए स्टूडेंट हैं, नए बच्चे हैं, उनको नहीं पता है हमारे वीडियोस का टाइम क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि सुबह के ग्यारह बजे भी हमारा वीडियो आएगा, दोपहर के तीन बजे भी हमारा वीडियो आएगा और रात के आठ बजे हमारा वीडियो आएगा। यानी कि एक दिन में आपको तीन वीडियोस मिलेंगे, जिसमें रीजनिंग और गणित, ठीक है, और जीके के भी क्वेश्चन मैं लेके आऊंगा आपके लिए, जिसमें एक क्लास आपकी गणित की रहेगी, एक रीजनिंग का और एक जीके का रहेगा, ठीक है। अभी जीके का नहीं आ रहा है, अभी रीजनिंग और गणित आ रहा है, तो आप अच्छे से तैयारी कीजिए रीजनिंग गणित की। पर डे एक दिन में आपको तीन वीडियो मिलेंगे, ग्यारह बजे, तीन बजे और आठ बजे, ठीक है। चलिए, प्रश्न है आपका, दो पूर्णांकों जिनका गुणनफल चौबीस है के योगफल का न्यूनतम मान निम्नलिखित में से क्या होगा? भाई, जो संख्या जिनका गुणा करने पर चौबीस आ रहा है, उन संख्याओं का योग कम से कम, न्यूनतम का मान कम से कम पूछा है। अब देखिए कौन कौन सी संख्या है जिनका गुणा चौबीस आएगा। एक और चौबीस का गुणा आपस में चौबीस आएगा, ठीक है। दो और बारह का गुणा करेंगे आपस में चौबीस आएगा। तीन और आठ का गुणा करेंगे आपस में चौबीस होगा। चार और छह का गुना करेंगे आपस में चौबीस होगा, फिर बाद में छह और चार ही आएगा लौट के। तो ये जो चार संख्या है ना, इनका गुना आपस में चौबीस होगा। हमसे क्या पूछ रहा है, योग। अब देखिए इनका मैं योग करूंगा तो पच्चीस हो जाएगा, इनका योग करूंगा चौदह हो जाएगा, तीन और आठ का योग ग्यारह हो जाएगा, चार और छह का योग दस हो जाएगा। तो हमसे पूछ रहा है कि न्यूनतम मान, योगफल का न्यूनतम मान, तो योगफल का कम से कम मान क्या है आपका, दस है, ठीक है। क्या होगा, दस होगा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया। हमसे पूछ रहा था योग का कम से कम मान क्या होगा, तो कम से कम मान दस होगा, जिसका गुणनफल चौबीस है उसका योग कम से कम दस होगा, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, बीस महिलाएं किसी काम को सोलह दिन में कर सकती हैं, ठीक है, सोलह पुरुष उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं। एक पुरुष और एक महिला की क्षमता के बीच अनुपात कितना है? बहुत अच्छा प्रश्न, ठीक है, बहुत बेहतरीन। बीस महिलाएं, बीस महिलाएं किसी काम को सोलह दिन में कर सकती हैं, ठीक है, बराबर सोलह पुरुष उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं। बीस महिला, ये फीमेल लिख देता हूं मैं, ये पुरुष मैन लिख देता हूं, ठीक है, समझाने के लिए। बीस महिला काम को सोलह दिन में कर रही हैं, वही सोलह, वही जो काम, वही जो काम है सोलह पुरुष पंद्रह दिन में कर रहे हैं, ठीक है, कटा लीजिए, ठीक है। देखिए सोलह से ये सोलह कट जाएगा, पांच चौके बीस, पांच त्रिक का पंद्रह। तो आपका जो अनुपात है वो क्या आ रहा है, चार अनुपात तीन आ रहा है। क्या आ रहा है आपका अनुपात, चार अनुपात तीन आ रहा है। चार अनुपात तीन ये आपके बी ऑप्शन में दिया गया है। ठीक है, चार अनुपात तीन आपके बी ऑप्शन में दिया गया है। यही क्या हो गया आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक राशि पर 10% प्रतिवर्ष की दर से 12 महीनों का साधारण ब्याज 935 रुपए है, राशि का मान रुपए में क्या है। आपके पास रेट कितना लग रहा है, 10% का, ठीक है, 12 महीनों का है, 12 महीने का मतलब एक वर्ष का, ठीक है, एक वर्ष का। और साधारण ब्याज एक वर्ष में कितना मिल रहा है, 935 रुपए। तो 10% का मान 935 रुपये हो गया ना भाई। आपके पास 10% का रेट लगा और उस पर ब्याज मिला 935, तो 10% की वैल्यू 935 हो जाएगी। आपसे पूछ रहा है कि राशि का मान, राशि का जो मान होता है क्या होता है अपने आप में 100%, तो 100% का मान निकालेंगे, कैसे निकालेंगे भैया, इस 935 में इस 10 से डिवाइड कर देंगे और 100% का मान निकालने के लिए 100 से गुना कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए 10 से 100 कटेगा 10 बार में, 10 का गुना 935 में कर दूं तो 935 का गुना 1 से करूंगा 935 ही रहेगा, बस लास्ट में ये जीरो आ जाएगा। तिरानवे पचास, तिरानवे पचास, पहला ही ऑप्शन आपका सही जवाब हो गया। सभी के समझ में आसानी से आ रहा है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि a plus one upon A बराबर दो हो तो x की पावर पांच प्लस वन अपॉन ए की पावर पांच का मान होगा। अलजेब्रा का प्रश्न है, सभी जानते हैं ये अलजेब्रा का प्रश्न है। x होता है, x के स्थान पे यहां a दे दिया, कोई बात नहीं, लेकिन यहां पे दो दिया गया है, ये जरूरी बात है। अलजेब्रा का इस टाइप का प्रश्न कभी भी दिया जाए और यहां पे आपको दो दे दिया, यहां पे दो दे दिया, आपकी टेंशन खत्म हो गई। आपको बस x इक्वल टू वन मान लेना है। ठीक है, जब आपको यहां दो दे दिया गया तो बस सारी टेंशन खत्म करके x इक्वल टू वन मान लेना है आपको यहां। ठीक है, अब यहां पे x इक्वल टू वन मान लेना है या फिर x की जगह a दिया गया तो a इक्वल टू वन मान लेना है। ठीक है, a इक्वल टू वन। अब जैसे कि यहां पे a इक्वल टू मैंने वन मान लिया तो यहां पे वन रखूंगा, प्लस ऊपर तो वन पहले से है, यहां भी वन रखूंगा, वन प्लस वन कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है। अब a की जगह वन रखूंगा मैं, वन, और वन की पावर चाहे कितनी भी हो तो वन ही रहेगा, प्लस ऊपर वन पहले से है, ए, ए की जगह वन, ए की पावर चाहे कितनी भी क्यों ना हो उसका मान एक ही रहता है, तो एक प्लस एक कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। यानी कि डी ऑप्शन आपका आंसर हो गया सही जवाब। सभी को समझ में आ गया अच्छा सा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक संख्या अपने वर्गमूल से तीस अधिक है तो संख्या ज्ञात कीजिए।
एक संख्या हमको ऐसी ज्ञात करनी है जो अपने वर्गमूल से, स्वयं के वर्गमूल से तीस अधिक है। ठीक है, देखिएगा यहां पे क्या है, सोलह है, तो देखिए सोलह है, यहां पे सोलह, ठीक है सोलह। मैं सोलह का क्या करूं, स्क्वायर रूट कर लूं, चार होता है। तो देखिए ये जो सोलह है इस चार से कितना अधिक है, बारह अधिक है। दूसरी संख्या छत्तीस है, छत्तीस का भी मैं स्क्वायर रूट करूं छह होगा। अब देखिए ये छत्तीस छह से कितना अधिक है, आप बोलेंगे तीस अधिक है, और हमको तीस अधिक ही तो बता रहा था कि एक संख्या अपने वर्गमूल से तीस अधिक है, अपने वर्गमूल यानी कि छह से तीस अधिक है। छह का अगर मैं वर्गमूल करूंगा, वर्ग करूंगा तो वर्ग कितना होता है, छह का वर्ग छत्तीस होता है, तो छह से छत्तीस कितना अधिक हुआ, तीस अधिक ही तो हुआ। तो वो संख्या क्या है भाई, वो संख्या छत्तीस है, जो कि अपने स्वयं के वर्गमूल से तीस अधिक है, वो संख्या आपकी छत्तीस है। तो उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया है। आपको करना क्या है, लाइक करना है और शेयर तो अधिक से अधिक कर दीजिए उन बच्चों तक जो बिना कोचिंग के घर पे तैयारी कर रहे हैं, उनके पास तक वीडियो जरूर पहुंचाएं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।